हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel GK tricks with Sadik में। तो दोस्तों finally RRC group D exam वाले छात्रों का इंतजार खत्म हो चुका है। जी हाँ फ्रेंड्स, जितने भी candidates RRC group D exam का इंतजार कर रहे थे उनका इंतजार खत्म हो चुका है, क्योंकि RRC railway की group D की ऑफिशियली एग्जाम डेट आउट हो चुकी है। यहाँ पर railway की ऑफिशियल वेबसाइट पर इसका नोटिस डाल दिया गया। 17 अगस्त से आपका जो है एग्जाम स्टार्ट हो रहा है और इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी railway की ऑफिशियल वेबसाइट पर डाल दिया है। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले जो चैनल पर नए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन जरूर दबाएगा railway भर्ती बोर्ड की पल पल के अपडेट्स के लिए, और दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों सबसे पहले आपको हमारे चैनल पर ही यह अपडेट मिल रही है। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पर RRB Bhopal की ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करा। आप देख सकते हैं यहाँ पर RRB Bhopal की ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर रखा हमने, rrbhopal.gov.in। यहाँ पर दोपहर में 1:43 का समय हो रहा है। यहाँ पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, आप जब यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर आज ही के दिन ये CEN RRC 01/2019 30 अगस्त आज 30 जून आज ही के दिन यह नोटिस डाला गया है। Notice on exam date for CBT and Aadhaar based biometric authentication. तो देखिए ऑथेंटिकेशन, इस पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन हमने डाउनलोड कर रखा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर group D की ऑफिशियल नोटिस ओपन हो चुकी है। तो देखिए, Government of India, Ministry of Railway, Railway Recruitment Board, CN number RRC 01/2019 level 1 post, मतलब group D, recruitment for various post in level 1 of 7 CPC pay matrix. यहाँ पर आप देख सकते हैं notice on exam date for CBT and Aadhaar based biometric authentication. यहाँ पर देखिए पहला पॉइंट दिया, the single stage CBT is scheduled to be held tentatively from 17 अगस्त 2022, मतलब 17 अगस्त 2022 से आपका जो है CBT start इसका होने वाला है और जो है सिंगल स्टेज होगा। यहाँ पर आपका जो है सिर्फ CBT 1 ही होगा, CBT 2 नहीं होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर आगे दिया है and onwards in multiple phases, मतलब आपके जो है मल्टीपल फेज में होगा, मतलब कि आपका यहाँ पर फेज़ 1 फेज़ 2 जैसे NTPC CBT 1 हुआ था उसी प्रकार से अलग अलग फेज़ में इसके एग्जाम कंडक्ट करवाए जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर RRB wise इसके एग्जाम कंडक्ट होने हैं। उसके बाद देखिए subject to the prevailing condition, मतलब कि जैसे कोविड-19 की जो गाइडलाइन है उसको ध्यान में रखते हुए यहाँ पर एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। उसके बाद जो है दूसरा पॉइंट इंपॉर्टेंट है, in pursuance of sub clause second of clause B of sub section 4 of section 4 of Aadhaar Targeted Delivery of Financial and Other Subsidies Benefits and Services Act 2016 as amendment read with Rule 5 of the Aadhaar Authentication for Good Governance, ठीक है, Rules 2020 railway recruitment boards are allowed to perform Aadhaar authentication. तो देखिए यहाँ पर जैसे NTPC, जितने भी कैंडिडेट्स ने NTPC का CBT 2 दिया है तो उनको पता होगा कि उनका जो आधार वेरिफिकेशन कैसे क्या होता है, ये सारी चीज़ दी है। मतलब कि आपको जो है, आप अगर आपका आधार कार्ड अभी अपडेट नहीं है तो आप उसे अपडेट ज़रूर करवाइएगा, क्योंकि वहाँ पर आपके फिंगरप्रिंट आने में कोई प्रॉब्लम ना हो। उसके बाद तीसरा है, according to Aadhaar based biometric authentication of candidates will be carried out before during course of computer based test, मतलब कि आपको अपना जो है ओरिजिनल आधार कार्ड आपको जो है एग्जाम हॉल में लेकर के जाना होगा। तीसरा चौथा point, candidate are advise to refer only To the official websites, मतलब कि जैसे ही आपको कोई भी अगर ऑफिशियल नोटिफिकेशन पाना है तो आप जो है गवर्नमेंट की मतलब RRBs की जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर ही विजिट करें, उसी पर आपको भरोसा करना चाहिए। उसके बाद देखिए आप यहाँ 30 तारीख को आज ही के दिन ये जो है नोटिस जारी किया गया railway रिक्रूटमेंट बोर्ड चेयरपर्सन के द्वारा। तो देखिए दोस्तों, बहुत बड़ी खुशखबरी की बात है कि आपका जितने भी candidates RRC group D exam date का इंतजार कर रहे थे उनका इंतजार फाइनली खत्म हो चुका है और जो है RRC group D exam date जो आपकी 17 अगस्त से होने को तैयार है। मतलब कि आपकी जो है 17 अगस्त से आपकी एग्जाम स्टार्ट हो जाएगी अलग अलग फेज़ में। तो I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगी, दोस्तों के साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतने रखेंगे, अगले वीडियो में तब तक ध्यान रखें। Okay bye friends.